स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि particle suspended by light inextensible thread of length L is projected horizontally from its lowest position with velocity root under seven G L by two. The string will slack after swinging through an angle equal to. देखिए यहाँ पर आपको ऐसे समझना है कि सपोज करिए कि एक वर्टिकल सर्कल का मोशन हम लोग दिखा देते हैं, ठीक है। इस तरह से हम लोग एक वर्टिकल सर्कल का मोशन जो है शो कर रहे हैं। तो इस पॉइंट पे जो velocity है वो u मान लेते हैं। इस पॉइंट पे जो पार्टिकल लगाया गया है, कितना रस्सी लेंथ है l, ठीक है ना, और सपोज करो मास m है, तो इस पॉइंट पे u velocity है और u का वैल्यू दिया हुआ है root under seven G L by two. तो root under seven G L by two को तुम ऐसे समझो कि एक तरह से root under three point five G L है। और जब हम ये टॉपिक पढ़ा रहे थे तो उस टाइम हम तुमको ये बताए थे कि अगर particle root under five G L से कम velocity देंगे तो ये एक कंप्लीट सर्कल नहीं बना पाएगा, ठीक है ना। अगर आपको पूरा एक कंप्लीट सर्कल बनवाना है ऐसे, तो उसके लिए आपको पार्टिकल को कम से कम यहाँ पर root under five G L का velocity देना पड़ता है और ये उससे कम है। दूसरा हम ये बताए थे कि पार्टिकल को अगर root two G L velocity देंगे तो वो यहाँ तक पहुँचता है। दैट मीन्स कि ना वो यहाँ तक पहुँच पाएगा क्योंकि root five G L velocity है नहीं, और ना वो, हाँ, वो इससे ऊपर तक पहुँच जाएगा क्योंकि रूट टू जी एल से ज़्यादा velocity है root under three point five G L. तो अब आपको ये डिसाइड करना है कि जो पार्टिकल होगा वो लगभग किसी इस रीजन में होगा और इस रीजन पे वो स्ट्रिंग को स्लैक करना है। दैट मीन्स कि स्ट्रिंग में टेंशन को जीरो कर देना है, तभी जाके स्ट्रिंग स्लैक हो सकता है, तभी जाके स्ट्रिंग लूज हो सकता है। अब हम ये समझेंगे कि मान लो यहाँ पर velocity कितना है इसका, v, ठीक है, यहाँ velocity कितना है v, और इनिशियली कितना था root under seven G L by two. तो अगर हम दोनों पॉइंट्स के बीच में एनर्जी कंजर्वेशन लगाते हैं और ये लिखते हैं कि total energy at lowest position is equal to total energy at position P, तो ये हो जाएगा टोटल एनर्जी कितना है, जैसे हम इसको रेफरेंस मान रहे हैं तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी होगा, पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगा बिकॉज कोई हाइट है ही नहीं यहाँ पे, तो केवल काइनेटिक एनर्जी होगा half M U square equal to, इस पॉइंट पे जाने के बाद कुछ velocity भी है, साथ में ये यहाँ से ऊपर कुछ हाइट भी कवर किया है। तो आपको सपोज करो कि ये एंगल थीटा है और ये है एल, तो ये परपेंडिकुलर की तरह से ये एल साइन थीटा हो जाएगा और यहाँ से लेके यहाँ तक हाइट एल है, तो टोटल हाइट जो ये कवर करेगा पार्टिकल वो L plus L sine theta cover करेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए इसके पास kinetic energy half M V square, क्योंकि velocity v है और हाइट कवर किया है, सो एम जी एच जो L one plus sine theta. ये आपका एक रिलेशन बनेगा एनर्जी कंजर्वेशन करा के लोएस्ट पॉइंट और पॉइंट पी के बीच में। यहाँ से अगर हम चाहें तो वी स्क्वायर का वैल्यू लिख सकते हैं, एम कट जाएगा, वी स्क्वायर का वैल्यू लिख सकते हैं U square by two minus G L one plus sine theta. तो ये एक इक्वेशन हम यहाँ से बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आप देखेंगे तो यू का वैल्यू आपको दिया हुआ था, so V square equal to यहाँ पे यू स्क्वायर बाई टू का वैल्यू कितना हो जाएगा, root seven G L by two था तो, अ, seven G L by two हो जाएगा यू स्क्वायर, ठीक है ना। अच्छा यहाँ भी टू है तो seven G L by two और नीचे टू पहले से था, फोर लिख देंगे, two into two four, G L one plus sine theta. ये आया आपका एक इक्वेशन, इसको रखते हैं और अब चलते पी पे। जब आप पी पे जाएंगे तो स्ट्रिंग में टेंशन जीरो हो चुका है, तभी वो स्लैक कर पाएगा, और इधर लगेगा एम जी का component M G sine theta. एक मिनट, जैसा कि देख पा रहे हैं आप पार्टिकल यहाँ पर है, थोड़ा इस डिस्टेंस को मिटा देते हैं क्योंकि इसका काम हो चुका है, तो हम लोगों को थोड़ा क्लैरिटी आएगा। तो जैसे इसका वेट इधर लगेगा और ये थीटा था, that means कि आपका ये थीटा नहीं होगा बल्कि 90 माइनस थीटा होगा, ओके, क्योंकि ट्रायंगल बनेगा तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। और इधर वाला एंगल हो जाएगा थीटा, क्योंकि ये टोटल 90 डिग्री है, जो टेंजेंट है वो रेडियस के साथ 90 डिग्री बनाता है। दैट मीन्स एम जी का कंपोनेंट इस तरफ आ जाएगा एम जी कॉस थीटा, और सेंटर की तरफ, सेंटर की तरफ ऐसे ये हो जाएगा M G sine theta, okay, समझ रहे हो। और बाहर जो फोर्स लगेगा वो होगा M V square upon L, radius L है, टेंशन यहाँ पे है नहीं, तो ये दोनों फोर्स आपस में एक दूसरे को बैलेंस करेंगे और M G sine theta will be equals to M V square by L. इस हिसाब से एम और एम कट गया, या तुम फिर से G sine theta equal to V square by L लिख दो, समझ गए। अब देख सकते हो कि तुमको यहाँ पर साइन थीटा इक्वल टू आता हुआ दिखाई देगा V square by G into L, G को नीचे ले आया, ठीक है। और अगर हम यहाँ से जी एल कॉमन निकाल लेते और उस तरफ भेज देते तो हमको मिलता V square by two G L equal to seven by four minus one plus sine theta. तो इससे ये पता चला कि तुम इस इक्वेशन में sine theta equal to V square by G L के जगह पर क्या रख दो, V square by G L की जगह पे two times of seven by four minus one bracket खोल दो माइनस साइन थीटा। टू को उधर भेज दिया, केवल V square by G L का वैल्यू ही रखा हमने, ठीक है। तो लास्ट में एक और स्टेप करना पड़ेगा, साइन थीटा इक्वल्स टू ये टू को मल्टीप्लाई करेंगे seven by two minus two minus two sine theta, ये टू साइन थीटा उस तरफ जाएगा तो हो जाएगा थ्री साइन थीटा, और seven by two minus two L, L C M लेंगे तो टू टू जा फोर, थ्री बाई टू हो जाएगा। तो यहाँ से थ्री और थ्री कटेगा तो साइन थीटा इक्वल टू बचेगा वन बाई टू। तो इससे हमको ये पता चला कि थीटा का वैल्यू आ रहा है थर्टी डिग्री। तो क्वेश्चन में पूछा था कि the string will slack after swinging through an angle, कितना एंगल घूमेगा यहाँ से यहाँ तक, तो इधर थर्टी है और इधर नाइन्टी है, तो टोटल वन ट्वेंटी एंगल इसको यहाँ से यहाँ तक घूमना पड़ेगा, तब जा करके स्ट्रिंग यहाँ पे स्लैक होगा, लूज होगा, ढीला होगा, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। आई होप कि आपको समझ आया होगा ये। Thank you.